नमस्कार दोस्तों, आज मैं कोडियासर ग्राम में हूँ। कोडियासर ग्राम का यह एक पालीवाली ग्राम है और आज यह गैराबाद है, लेकिन इस तरफ दो जो दो आपको छतरियाँ दिख रही वहाँ हनुमान टेंपल है और कुछ ही मकान अब यहाँ पर दिख रहे हैं। कुछ आबादी इस तरफ नई आबादी है और कुछ पुरानी आबादी इस तरफ और दो तालाब है और यहाँ कुछ छितरे हुए मकान अभी दो चार दिखते हैं। वैसे तो यहाँ पर मकान कई हुआ करते थे, वह जमींदोज हैं। यहाँ कुछ मूर्तियाँ बिखरी हुई है, कुछ आ, उसके मकान के अवशेष। तो इस प्रकार से मैं आज ग्राम कोडियासर की तरफ आया और मैंने यह जो दृश्य देखा है वह दिखा रहा हूँ। पीछे की तरफ यहाँ तीन तालाब है और वह तालाबों का भी मैं इसमें जिक्र कर चुका हूँ पहले। तो मित्रों, इस प्रकार यह एक और मकान यहाँ खंडर हालात में है। मैं नज़दीक चल के आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ। दोस्तों, मकान आज भी कुछ अच्छी आ, अच्छी तो क्या कह सकते हैं, थोड़ा सा इसका दृश्य नज़र आ रहा है। कुछ ईंटों का काम भी इसमें लग रहा है और इसकी जो ऊपर का ढांचा है वह साफ नज़र आ रहा है। आइए थोड़ा सा अंदर की तरफ चलते हैं और इसका नज़ारा करने का प्रयास करते हैं। मित्रों, यहाँ बहुत ही अच्छा गांव रहा होगा ऐसा आभास होता है। बबुल के झाड़ियाँ भी काफ़ी इसमें उग चुकी है। फिर भी मैं देखता हूँ पास से यहाँ अंदर जाने का अगर प्रवेश द्वार होता है तो मैं अंदर चल के आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ दोस्तों। तो यहाँ बहुत ही सुंदर नक्काशी युक्त झरोखे वगैरह अंदर के थे। तो यह भी एक इस तरफ का यह बड़ा मकान था। दोस्तों, इतने पत्थर कहाँ चले गए, इसके लिए भी हम वर्तमान समय की बात करें। इसमें कुछ काला पत्थर और पीले पत्थर का नक्काशीदार कहते हैं फूल पत्तियां हैं। और उसके साथ ही मैं अंदर की तरफ चलता हूं और यहाँ जैसा अमूमन हम देखते हैं गणेश होता है, तो वह गणेश भी यहाँ आज भी वह कहानी बता रहा है। यानी कि कभी यह ग्राम बहुत ही सुसज्जित उस ब्राह्मणों की कहानी बता रहा है जो आज शायद भारत के अन्य कई राज्यों में विस्थापित हो चुके हैं। कालांतर में क्या घटनाएं घटी यह एक अलग विषय है, लेकिन इस तरह गांव का उजड़ जाना एक अपने आप में एक कहानी कहता है। ऐसा क्यों हुआ? पत्थर स्वतः ही नहीं हिलते हैं। तो दोस्तों, आज हम कोडियासर ग्राम में थे। कुछ और दृश्य होते हैं तो मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूं। यहाँ पीछे की तरफ तालाब है और इस तरफ जो मैंने आपको दिखाई एक हनुमान मंदिर की छतरियां साफ नज़र आ रही है।